हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है sikkusports में। तो आज मैं आपके लिए एक Agniveer general duty women's military police का recruitment रैली का notification लेकर के आया हूँ। इसके लिए मुझे काफ़ी फ़ोन्स आए थे कि सर इसमें जो है वुमेंस कैंडिडेट अगर कोई स्पोर्ट्स पर्सन है तो क्या बेनिफिट रहेंगे और क्या हम भर्ती होने के बाद स्पोर्ट्स कर सकते हैं, नहीं कर सकते। तो सारी जानकारी मैं इस वीडियो में दूंगा आपको। और इस भर्ती में देखिए ऑल इंडिया से सारे स्टेट की वुमेंस कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं, सभी स्टेट के। ऐसा नहीं है कि इसमें एक ही स्टेट की भर्ती है, सभी स्टेट की मैंने एक ही पीडीएफ में भर्ती का शेड्यूल डाला है सभी भर्तियों का, यानी सभी स्टेट का, सभी डिस्ट्रिक्ट का आपको एक ही पीडीएफ में मिल जाएगा। तो आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जा कर के डाउनलोड कर सकते हैं। और वीडियो के लास्ट तक बने रहिए ताकि आपका जो डाउट है पूरा क्लियर हो सके। तो ये पहला सामने चार्ट आपके दिख रहा है, ये आईआरओ का है, दिल्ली। दिल्ली आईआरओ में देखिए आपको पांच डिस्ट्रिक्ट के लोग अप्लाई कर सकते हैं। जैसा आप सामने देखोगे तो यहाँ पर आपको लिख करके मिलेगा। इस-, इसी तरह आपको सभी डिस्ट्रिक्ट का चार्ट मिलेगा इस पीडीएफ में। अब जैसा हम दिल्ली का देख रहे हैं, अब दिल्ली में देखिए यहाँ पर लिखा रहेगा, तो यहाँ पे दिल्ली, गुरुग्राम, फरीदाबाद, मेवात और ये हरियाणा का, हरियाणा के दो डिस्ट्रिक्ट है, हरियाणा के तीन डिस्ट्रिक्ट है, तीन चार डिस्ट्रिक्ट है और दिल्ली। तो इन मतलब पांच डिस्ट्रिक्ट के वुमेंस कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं सिर्फ। और ये भर्ती आपकी जो होने वाली है सात नवंबर से लेके ग्यारह नवंबर, ठीक है। और ये भर्ती कहाँ होगी, इसमें एड्रेस भी लिखा है, यहाँ पे स्टेडियम है अम्बाला कैंट का, वहाँ पर आपकी भर्ती होने वाली है। और इसकी लास्ट डेट जो है ऑनलाइन अप्लाई करने की, देखिए ऑनलाइन अप्लाई करने की लास्ट डेट सभी जेड आर ओ की एक ही है, सात सितंबर सबकी लास्ट डेट है सभी जेड आर ओ की, ठीक है। ऐसा नहीं कि अलग जेड आर ओ के लिए अलग से डेट है, नहीं, सभी स्टेट के लिए एक ही डेट है। सात सितंबर से पहले आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन form फिल किया जाइए और तभी आपको जो है डेट जो इसमें दी गई वहाँ पे एंट्री मिलेंगी, क्योंकि इसका एडमिट, एडमिट कार्ड आता है, वो एडमिट कार्ड लेकर के आपको रैली में जाना होता है, तभी आपको अंदर एंट्री मिलती है। तो यहाँ पर जैसा मैंने दिल्ली का बताया उसी तरह आपको नीचे में सभी का शेड्यूल है। अभी मैं सिर्फ आपको जेड आर ओ के नाम बता दूंगा, डेट तो नहीं बता पाऊंगा क्योंकि बारह जेड आर ओ है इसमें, तो उसकी जितने बारह पेजेस को अगर रीड करना बहुत लंबी वीडियो बन जाएंगी और मैं आपको जो इम्पोर्टेंट चीज़ इसमें बतानी है वो नहीं बता पाऊँगा। तो यहाँ पर आप देखो, जैसा अभी दिल्ली का हो गया, फिर इसके बाद यहाँ पे लखनऊ का है, लखनऊ में उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के वुमेंस कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इसकी भी लास्ट डेट सेम है, सिर्फ, अ, भर्ती की डेट जो है चेंज रहेंगी, कहाँ भर्ती होंगी। अब ये तमिलनाडु है, अभी इसमें चेन्नई है, तो चेन्नई में देखिए, चेन्नई जेड आर ओ में तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, पौंडीचेरी, अंडमान निकोबार, हाँ, इन, इनके जो है वुमेंस कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आपका भी भर्ती का मतलब ऑनलाइन अप्लाई करने का डेट से भी, अब ये जयपुर का है जेड आर ओ, तो इसमें राजस्थान के सारे डिस्ट्रिक्ट के वुमेंस कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो एज लिमिट वो सब मैं आपको नीचे में बताऊंगा, स्पोर्ट्स का बेनिफिट भी बताऊंगा। अभी जलंधर कैंट में जो भर्ती होंगी इसमें देखिए पंजाब और जम्मू कश्मीर के सभी डिस्ट्रिक्ट के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ जैसा और नीचे आओगे आप तो आपको ये बेंगलोर का मिल जाएगा। बेंगलोर में देखिए कर्नाटक, केरला और लक्षद्वीप, इन, इन डिस्ट्रिक्ट के वुमेंस कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इनकी भी डेट सभी की सेम है ऑनलाइन अप्लाई करने की, सिर्फ डेट जो है फिजिकल डेट जो रहेंगी आपकी अलग रहेंगी। अब ये जेड आर ओ है अपना अम्बाला कैंट का, पहले भी जो था अम्बाला कैंट का वो I R O था, मतलब I R O Delhi की भर्ती थी, ये Z R O Ambala cantt की है। तो भर्ती अम्बाला कैंट में वो I R O की हो रही है, ये भी अम्बाला कैंट जेड आर ओ की भर्ती अम्बाला कैंट में हो रही है। तो इसमें देखिए हरियाणा के, हरियाणा के बाकी डिस्ट्रिक्ट यहाँ से अप्लाई कर सकते हो आप, और हिमाचल प्रदेश और चंडीगढ़, ठीक है। अब इसके नीचे में जैसा आप आओगे तो आपको दानापुर कैंट का मिल जाएगा। दानापुर कैंट में देखिए बिहार और झारखंड की लड़कियां जो है इसमें अप्लाई कर सकती है। सात सेवन सितंबर सभी की डेट सेम ही है ऑनलाइन अप्लाई करने की, सिर्फ भर्ती का डेट का जो है यहाँ पे शेड्यूल और डेट लिखा रहता है। तो और ये नॉर्थ ईस्ट के लिए आपके सामने जो भर्ती है ये दिखा रहा हूँ मैं, ये नॉर्थ ईस्ट के लिए। अब नॉर्थ ईस्ट की आसाम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा एंड मेघालय, यहाँ पर आपका पूरा डिटेल लिखा है कहाँ भर्ती होंगी, कब से कब होंगी, ठीक है। अब इसके नीचे में आप जैसा आओगे तो यहाँ पर अब ये पूना जेड आर ओ, पूना जेड आर ओ में देखिए ऑल डिस्ट्रिक्ट ऑफ महाराष्ट्र के सारे Aurangabad A R O, Nagpur A R O, Kolhapur, Bombay, Poona, इन सभी के जो ए आर ओ के जितनी लड़कियां हैं सभी जो है इसमें form भर सकते हैं ऑनलाइन। सात सितंबर बी ई जी सेंटर में आपका भर्ती होगा। अब यहाँ पर इसके नीचे में आओगे तो आपको कोलकाता, अब कोलकाता जेड आर ओ में देखिए आपका यहाँ रहेगा वेस्ट बंगाल, सिक्किम और उड़ीसा स्टेट की लड़कियाँ इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे डेट लिखी रहती है कि कहाँ होने वाली है और कब से कब होने वाली है, और आपको एडमिट कार्ड कितने दिन पहले मिलेगा ये भी इस चार्ट में लिखा होता है। मैं अब उतना क्यों नहीं बता रहा हूँ क्योंकि सभी चार्ट का पॉसिबल नहीं है बताना, क्योंकि बहुत लंबी वीडियो बन जाती है। अब यहाँ पे देखिए ये आ गया आपका जबलपुर। तो जबलपुर के जो रिक्रूटिंग ऑफिस है उसमें मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के सारे वुमेंस जो है इसमें अप्लाई कर सकती है। यहाँ पे आपकी डेट रहेंगी और आपका शेड्यूल लिखा रहेगा कब से कब भर्ती होने वाली है और कब एडमिट कार्ड आएगा, ठीक है। अब इसके नीचे में आप जैसा आओगे तो यहाँ पर आपको अब ये recruitment का पूरा जो ये है प्रोसीजर, अग्निवीर की स्कीम की तहत कैसे कैसे होता है, क्या होता है। तो अग्निवीर स्कीम के बारे में आप सबको पता ही है, तो मुझे उसके बारे में आपको बताना आ, मतलब ज़रूरी नहीं है क्योंकि आप लोगों को सबको याद ही हो गया होगा अग्निवीर स्कीम के बारे में। तो यहाँ पर पूरे इंस्ट्रक्शन दिए, आपकी सैलरी कैसे रहेंगी, फिर आपको एनरोलमेंट कैसा दिया जाएगा, इसमें सब कुछ लिखा है, ठीक है। यहाँ पर तो आप डायरेक्ट नीचे में आएंगे हम education qualification और हाइट के बारे में बात करने के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे जैसा अब ये आपकी कैटेगरी क्या रहती है, आप जैसा भर्ती होते हो तो इसमें देखिए अभी तक वुमेंस के वुमेंस कैंडिडेट जो है स्पोर्ट कोटा से ऑल ओवर इंडिया में एक ही लड़की भर्ती हुई है जो कि एथलेटिक्स गेम की है, और उन्होंने जो है अंडर ट्वेंटी वर्ल्ड चैम्पियनशिप में एथलेटिक्स 400 मीटर मिक्स रिले में ब्रॉन्ज मेडल लाया था इंडिया के लिए। तो Indian Army ने उन उनको जो है जीएसयू रैंक पे डायरेक्ट स्पोर्ट्स कोटा थ्रू, जो टैलेंट कोटा होता है डायरेक्ट विदाउट मतलब जो बिना भर्ती के लेते हैं, तो वो जेसीयू रैंक पे जाते हैं, जेसीयू रैंक पे जाते हैं। और जो लड़का यहाँ से भर्ती होता है एआरओ से, जो एआरओ से भर्ती होते हैं वो सिपाही के ऊपर में भर्ती होते हैं, लड़के हो या लड़कियाँ हो, वो जो है सिपाही पे भर्ती होते हैं। अब ये भर्ती में देखिए आपको उम्र में छूट दी गई है इस साल की भर्ती में ही सिर्फ, नहीं तो हर साल जो इक्कीस साल तक लेते हैं, यहाँ पे साढ़े सत्रह से आपको तेईस साल तक छूट मिलने वाली है सारे गर्ल्स को। और यहाँ पे आपका कैटेगरी क्या रहती है, अग्निवीर जनरल ड्यूटी वुमेंस इन, ये मतलब यूनिट का नाम है women's military, women's corps of military police. तो इसमें हाइट आपको लगेंगी 162 सेंटीमीटर। आपको टेंथ पास चाहिए, 45% ऑल 45% आपके पूरे इसमें मिलने चाहिए आपको। और ऑल सब्जेक्ट जो होते हैं इस सब्जेक्ट में, एक सब्जेक्ट में आपको 33 मार्क्स के ऊपर में चाहिए, 33 रहे तो भी चलेगा पर 32 नहीं चाहिए, 33 मार्क्स के ऊपर में ही चाहिए। अगर आपका 32 मार्क्स है किसी सब्जेक्ट में तो आप जो है इसमें अप्लाई मत करिए, आपको वो बाद में फाइनल जब आपका जब डॉक्यूमेंट अच्छे से वेरिफिकेशन होगा तब आपको बाहर कर देंगे, यानी कि आपका समय जो है वेस्ट हो जाएगा इसमें। तो इसलिए जो है आप इस टेंथ की मार्कशीट आपकी चेक करिए, आपको सभी सब्जेक्ट में 33 मार्क्स के ऊपर में है और आपके परसेंटेज जो आ रहे हैं वो 45 मार्क्स के ऊपर में हो। और जो गोरखा से आते हैं उनके लिए सिर्फ टेंथ पास चाहिए, ठीक है। हाइट में रिलैक्सेशन मिलता है, वो अभी हम आगे बात करेंगे हाइट में रिलैक्सेशन क्या मिलता है। देखिए हाइट पे यहाँ रिलैक्सेशन जो डॉटर ऑफ सर्विसमैन है, एक्स सर्विसमैन है, विडो है, तो इनके लिए दो सेंटीमीटर की हाइट में छूट होती है और वेट में दो सेंटीमीटर की। और जो outstanding sports person, outstanding sports womens है, तो उनके लिए यहाँ पर हाइट में दो सेंटीमीटर छूट दी जाती है और वेट में आपको पाँच फाइव के जी की जो है छूट मिलती है, ठीक है। और यहाँ पे बाकी नॉर्थ ईस्ट के लिए चार सेंटीमीटर की हाइट में छूट है। अब यहाँ पे आपका फिजिकल टेस्ट क्या होगा, फिजिकल टेस्ट जो रहेगा आपका वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर रनिंग होगा, यानी कि सोलह सौ मीटर होगा। वो भी फर्स्ट ग्रुप जो बनेगा आपका पाँच मिनट तीस सेकंड, ठीक है। इसके बाद थर्टी वन हो जाता है तो फिर वो सेकंड ग्रुप में चल जाता है। तो जो है आपका ग्रुप का टाइमिंग अच्छा निकालने की कोशिश करिए। अब यहाँ पे आपको लॉन्ग जंप रहेगा दस फीट का, वो सिर्फ क्वालिफाइंग के लिए रहेगा। और यहाँ पे हाई जंप भी रहेंगी आपकी तीन फीट की, वो भी सिर्फ क्वालिफाइंग के लिए रहेंगी। अब इसके बाद यहाँ नीचे में आती है मेडिकल।
मेडिकल स्टैंडर्ड, तो मेडिकल टेस्ट का जो है अभी पूरा बता नहीं सकते आपको क्या क्या चेक होगा। तो यहाँ पे आपका मेडिकल भी होगा पूरी तरह से। अब इसमें प्रेगनेंसी पॉलिसी है, आप ये प्रेगनेंसी पॉलिसी पढ़ लीजिएगा अच्छे से, यहाँ पर लिखी है तो ये आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब इसके नीचे में जैसा आप आओगे तो कैंडिडेट जो है वैक्सीनेट भी चाहिए आपको, जब भी जो है कोविड का सर्टिफिकेट लगेगा कि आपके दो डोज हुए, एक डोज हुआ, जो भी है, तो आप जितने डोज कंप्लीट किए वो भी आपका रहना ज़रूरी है। और यहाँ देखिए आपको बोनस मार्क, मेन ये बोनस मार्क के ऊपर में है, तो किस गेम में मिलेंगे और क्या फ़ायदा होगा वो बताता हूँ। देखिए अभी बोनस मार्क यहाँ पे आपको बीस मार्क, अगर आप एक्स सर्विसमैन की बेटी हो या आपके पापा सर्विस कर रहे हैं, रिलेशन में है, रिलेशन सर्टिफिकेट बीस मार्क मिलते हैं। अगर आप स्पोर्ट्स पर्सन हो, इंटरनेशनल प्लेयर हो, बीस मार्क मिलेंगे। अगर आपके पास सीनियर जूनियर में मेडल है तो आपको पंद्रह मार्क मिलेंगे। और सिर्फ मार्क मिलते हैं यहाँ पे, याद रखिए, ठीक है। यहाँ पे कोई कोई माफ़ नहीं होती, एग्ज़ाम में एग्ज़ाम में कोई आपको छूट नहीं मिलती। यहाँ पे सिर्फ आपके एग्ज़ाम में जो है पंद्रह मार्क ऐड हो जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए जो लड़के ने यूनिवर्सिटी खेली है, एंटर यूनिवर्सिटी खेली है और उसके पास मेडल है, हाँ, विनर या रनर, तो जो है आपको दस मार्क मिल जाएंगे यहाँ पर में, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ बात आती है represented national level in Khelo India games. अगर खेलो इंडिया गेम्स में आपके पास मेडल है तो आपको दस मार्क मिलेंगे। अगर आपने स्टेट या डिस्ट्रिक्ट में मेडल लिया है, स्टेट या डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है, देखिए यहाँ पर मैं डिस्ट्रिक्ट में, स्टेट में अगर आपने इंटर डिस्ट्रिक्ट चैम्पियनशिप में अगर आपने मेडल लिया पाँच मार्क मिलेंगे। अगर आपने स्कूल गेम्स, ठीक है, एस जी एफ आई अगर आपके पास पार्टिसिपेशन है तो यहाँ पर आपको पाँच मार्क मिलेंगे, ठीक है। तो ये सिर्फ बोनस मार्क मिलते हैं यहाँ पर में, कोई आपको डायरेक्ट स्पोर्ट कोटा से भर्ती नहीं कराते यहाँ पर। अब एन सी सी है तो पाँच मार्क मिलेगा आपको, ए सर्टिफिकेट और बी सर्टिफिकेट है तो दस मार्क। अगर आपके पास सी सर्टिफिकेट है तो एग्ज़ाम माफ़ होता है, एग्ज़ाम के दिन बुलाया जाता है, पर आपका जो है हंड्रेड मार्क्स एग्ज़ाम में काउंट हो जाता है डायरेक्ट, सी सर्टिफिकेट है तो। अब यहाँ बात आती है कि यार किस गेम का सर्टिफिकेट चलेगा, इसमें पूरे थर्टी थ्री गेम्स है। यहाँ पर मैं आप नीचे में आ जाना तो देखिए डॉक्यूमेंट्स आपको क्या क्या लगेंगे यहाँ पर वो भी बता देता हूँ पहले मैं। डॉक्यूमेंट देखिए आपके एजुकेशन के सारे सर्टिफिकेट लगेंगे, टेंथ की मार्कशीट लगेंगी आपको, अगर आपका हायर एजुकेशन है तो वो भी आपको साथ में रखना है, ठीक है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट चाहिए आपको, भर्ती के पहले ही चाहिए ये सारा कुछ। डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, फिर यहाँ पे आपका कास्ट सर्टिफिकेट है, फिर यहाँ पे रिलीजन सर्टिफिकेट, अगर आप ओपन से आते हो तो आपके पास ये रहना ज़रूरी है, ये सर्टिफिकेट भी, हिंदू मुस्लिम क्रिश्चियन सिख ये वाला सर्टिफिकेट भी बन जाता है, ठीक है। और यहाँ पर आपको स्कूल से कैरेक्टर सर्टिफिकेट लगता है अगर आप कोई स्कूल में पढ़ रहे हो, कॉलेज में पढ़ रहे हो। अगर आप कॉलेज पास आउट हो गए, ट्वेल्थ पास आउट हो गए, तो आप सरपंच या आपके नगर निगम से जो है कैरेक्टर सर्टिफिकेट ले सकते हो, ठीक है। अब यह रिलेशन से सर्टिफिकेट सिर्फ उन्हीं को लगेगा जिनके माताजी पिताजी जो भी भाई बहन आर्मी में सर्विस कर रहे हैं, तो उनके लिए रिलेशन सर्टिफिकेट का जेरॉक्स लगता है, ठीक है। अब इसके नीचे में आप जैसा आओगे तो यहाँ पर मैं बाकी भी डॉक्यूमेंट्स लगेंगे आपको, जैसा एक मिनट, ये थोड़ा ब्लर हो गया इसके वजह से, ये अभी आएगा। एक मिनट, यहाँ थोड़ा ब्लर हो गया पीडीएफ, तो ये आ जाएगा जल्दी। तो यहाँ पे नीचे में आपको दिखेगा लिस्ट ऑफ, अब देखिए एनसीसी यहाँ पर मैं बताता हूँ, एक मिनट सिर्फ थोड़ा इसको खुलने दीजिए अच्छे से, ताकि ठीक है। रिलेशन सर्टिफिकेट हो गया था अपना। फिर अगर आप एनसीसी में अप्लाई, अगर आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है, चाहे ए हो बी हो सी हो, तो उसका भी आपको जो है फ़ोटोकॉपी लगेगा। और ये ओरिजिनल में जब रैली में जाओगे ये सारे डॉक्यूमेंट आपको ओरिजिनल में भी लगेंगे और इसकी फ़ोटोकॉपी भी लगेंगी आपको, ठीक है। अब स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट जो रहेगा आपको इसके स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट ओरिजिनल हाथ में चाहिए आपको, नोट पैड विट पैड ये वो वहाँ नहीं चलता है। मैंने इधर से लिखवा के लाया उधर से लिखवा के लाया, वो नहीं चलता। प्राइवेट फेडरेशन वाले बिल्कुल अप्लाई ना करें, वही बेहतर रहेगा। और इसमें लिस्ट दी गई नीचे में, तो उस लिस्ट हिसाब के अब आप अनमेरिड सर्टिफिकेट भी लगता है यहाँ पर में, तो अनमेरिड सर्टिफिकेट भी बनाइए। ये सारे डॉक्यूमेंट जो है, जैसा कास्ट सर्टिफिकेट हो गया, रिलीजन का सर्टिफिकेट, तो ये कास्ट सर्टिफिकेट तो पुराना चल जाएगा, पर जो रिलीजन सर्टिफिकेट होता है वो छः महीने से पुराना नहीं चाहिए। बोनाफाइड आपको होता है, अगर आप स्कूल कॉलेज में पढ़ रहे हो तो छः महीने से पुराना नहीं चाहिए। कैरेक्टर सर्टिफिकेट पुराना नहीं चाहिए छः महीने से। अनमेरिड सर्टिफिकेट भी बनता है, इसमें फॉर्मेट दिए गए नीचे में सारे, वो वाला भी सर्टिफिकेट आपको लगाना ज़रूरी है। अब यहाँ पे मैरिड सर्टिफिकेट देखिए, जो वीडियो होती है उनके लिए होता है, और ये रिक्रूटमेंट जो है ऑलरेडी मैरिड है और उनके हस्बैंड ज़िंदा है तो उनके लिए ये भर्ती नहीं है। आप मैरिड हो तो form मत भरिए, आपको बाद में बाहर कर देंगे। तो इसलिए यही है कि अनमेरिड लोग इसमें अप्लाई करें, ठीक है। अब यहाँ पे आपको एफिडेविट भी लगेगा, नीचे में है। अब देखिए बोनस मार्क का क्या सिस्टम है यहाँ पे, अगर कोई बंदा स्पोर्ट्स पर्सन भी है, एनसीसी भी है और सर्विसमैन भी है, तो दोनों तीनों में से आपको एक जो है मार्क्स मिल जाएंगे, तीनों में से एक के बीस ही मार्क मिलेंगे। ऐसा नहीं कि आपको साठ मार्क मिल जाएंगे तीनों के, ऐसा नहीं होगा। अब यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए, आप ये इंस्ट्रक्शन पढ़िए, आपको थोड़ा बहुत समझ में आ जाएगा कि एडमिट कार्ड कैसे प्रिंट करना है, क्या है और कहाँ से एडमिट कार्ड आएगा। देखो एडमिट कार्ड जो है आपको W W dot join Indian army dot N I C dot in इस वेबसाइट से आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करना पड़ेगा, या आपके ऑफिशियल ईमेल आईडी पे भी वो सेंड कर सकते हैं। पर आप जो है इस जो मैंने वेबसाइट बताई यहाँ से ऑनलाइन form भी फिल कर सकते हैं और यहाँ से ही आपको जो है ईमेल आईडी के बारे में पता चलेगा। तो इसके नीचे में गेम का लिस्ट है पूरा, जो गेम होता है इसके नीचे में ही गेम का लिस्ट है। ये पीडीएफ मैंने मर्ज की थी, इसमें काफ़ी पेजेस है, इसलिए ये थोड़ी धीरे धीरे और लेट ओपन हो रही है। नहीं तो ये अगर मैं एक ही जोन की भर्ती बताता आपको तो ये जल्दी से ओपन हो जाती, तो इसलिए हमें थोड़ा काफ़ी वेट करना पड़ रहा है, नहीं तो ये तो जल्दी जल्दी ओपन हो जाती है। अभी इसमें नीचे में देखिए लिस्ट है, मैं बताता हूँ आपको। ये थोड़ा ओपन होने में थोड़ा टाइम ले रहा है क्योंकि इसमें काफ़ी पेजेस ज़्यादा है और मैंने इसको मर्ज किया था, इस कारण की वजह से ये जो है टाइम ले रही है, दूसरा कुछ नहीं। तो थोड़ा आपने रुकना पड़ेगा इसमें। देखिए यहाँ पर पूरे इसमें आ, सारे दिए गए हैं कि अपेंडिक्स कौन सा वाला कहाँ लगाना है, कहाँ से फिल करना है, सब इसमें फॉर्मेट दिया गया है। तो ये थोड़ा ओपन होने में टाइम ले रहा है, तो आपको थोड़ा रुकना पड़ेगा, ज़्यादा इंतज़ार नहीं करूँगा, जल्दी जल्दी ओपन हो जाए मेरे भाई। ठीक है, ये हो रहा है ओपन। ठीक है, अब जब तक ये ओपन नहीं होता है मैं तब तक आपको कुछ चीज़ें बताता हूँ स्पोर्ट्स पर्सन के लिए। देखिए आप जब इसमें भर्ती हो जाओगे तो आप एक एज ए सिपाही के रैंक पर आप वहाँ पे जॉब करोगे, तो आपको एक यूनिट दी जाएंगी। ठीक है, अभी तक जो है वुमेंस कैंडिडेट जो है 300 कैंडिडेट भर्ती हुए, 300 कैंडिडेट में से अपनी एक इंडिया की पहली प्लेयर जो भर्ती हुई वो तो जेसी रैंक पे चले गई, तो वो तो डायरेक्ट स्पोर्ट्स कर रही है। इंडिविजुअल यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ इंडिविजुअल इवेंट की, तो इंडिविजुअल इवेंट के जितने भी प्लेयर्स हैं उनके लिए काफ़ी बेनिफिट रहता है। अब जो ये वाले प्लेयर होते हैं कौन से, जो टीम इवेंट के, जैसे football, basketball, hockey, kabaddi, kho kho, तो इनकी टीम क्यों नहीं बन पा रही है इसमें आर्मी में? यहाँ पे रीज़न क्या है कि ज़्यादा यूनिट नहीं है, वुमेंस की ज़्यादा यूनिट रहेंगी तो सबकी अपनी अपनी यूनिट की टीम बनेगी, टीम बनेगी तो कंपटीशन होगा, और कंपटीशन होगा तब जाकर के सर्विसेज का अच्छा टीम बनेगा, और सीनियर नेशनल जूनियर नेशनल में तब जाके जो है सर्विसेज वुमेंस की टीम लेकर के आएगा। तो ये रीज़न की वजह से टीम इवेंट जो है अभी टीम नहीं बन पाती है। अब यहाँ से तीन साल के बाद आप देखोगे तो सर्विसेज जो है वुमेंस का टीम लेकर के हंड्रेड परसेंट आएगा। जब वुमेंस की यूनिट ज़्यादा बढ़ जाएंगी, स्ट्रेंथ ज़्यादा हो जाएंगी, तो टीम बनेगी, एंटर सर्कल मैचेस होंगे, एंटर सर्विसेज होगा, ब्रिगेड होगा, एंटर यूनिट होगा। ये मैचेस जब होंगे तब जाके टीम इवेंट की जो है भर्तियाँ होंगी। इसमें बोर्ड की लिस्ट भी दी गई है, यानी कि आपका बोर्ड कौन सा बोर्ड से आपने टेंथ पास किया है। तो यहाँ पे एक दो चीज़ बोलना चाहूँगा, Bihar board of open schooling जो है वो भी चल जाता है, एन आई एस जो होता है national institute of open schooling वो भी चल जाता है। अगर आप किसी मदरसा बोर्ड से आपने टेंथ ट्वेल्थ पास किया है तो वो भी यहाँ पर आराम से चल जाता है। ठीक है, तो ये बोर्ड की लिस्ट है, आप आपके स्टेट के हिसाब से देखो, यहाँ पे फॉर्मेट दिए गए, एफिडेविट फॉर्मेट ये भी आपको साइन करवा के लेना पड़ता है। ठीक है, एफिडेविट करवा के लेना पड़ता है। तो ये सभी फॉर्मेट दिए गए। देखिए यहाँ पर गेम लिस्ट है। अब ये गेम लिस्ट के लिए हमें इतनी देर तक वेट करना पड़ा था। तो यहाँ पर देखिए आप पूरे गेम देखिए, यहाँ पर एथलेटिक्स एंड ट्रैक इवेंट, जैसे ये इंडिविजुअल इवेंट है, अगर कोई एथलेटिक्स की कोई नेशनल पार्टिसिपेशन प्लेयर भर्ती हो जाती है तो वो जो है आ, आप गेम कर सकते हो आराम से, कोई दिक्कत नहीं आएंगी आपको। आर्चरी भी इवेंट जो है इंडिविजुअल है, बैडमिंटन हो गया, जैसा बास्केटबॉल अब टीम इवेंट है, इसमें थोड़ा दिक्कत आ जाती है, यानी टीम इवेंट टीम बनेगी जब जाकर के आप इंडिया की Indian Army के लिए रिप्रेजेंट करोगे। अब बॉक्सिंग है, क्रिकेट है, क्रिकेट टीम इवेंट है, अब साइकिलिंग है, इंडिविजुअल है, फुटबॉल टीम इवेंट है, फेंसिंग इंडिविजुअल है, एथलेटिक्स इंडिविजुअल है। तो यहाँ पर देखो गेम लिस्ट दी गई है, इन्हीं गेम के लोगों को बोनस मार्क मिलेंगे। और आपका सर्टिफिकेट देखिए दो साल से पुराना नहीं चाहिए, रिक्रूटमेंट डेट से दो साल पुराना नहीं चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर पूरे थर्टी थ्री गेम्स है, हैंडबॉल भी है इसमें, जूडो है, कबड्डी है, यहाँ पे कराटे है, लॉन टेनिस है, रोइंग है, रग्बी है, स्विमिंग है, फिर शूटिंग है, साइकिलिंग है, सब कुछ यहाँ सामने आपके लिखा है। आप इस लिस्ट को डाउनलोड कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ से जा कर के आप इसको ऑनलाइन form फिल करना है, ठीक है। तो ये तो जो है स्पोर्ट्स कोटा भर्ती नहीं है, पर आप भर्ती होने के बाद स्पोर्ट्स कर सकते हो। जो इंडिविजुअल इवेंट के प्लेयर है, अच्छे प्लेयर है, तो आप बिल्कुल स्पोर्ट्स कर सकते हो। अगर जो टीम इवेंट के प्लेयर है तो अगर आपकी टीम जब सर्विसेज टीम बनाएगा तभी आप जा कर के सर्विसेज के लिए रिप्रेजेंट कर सकते हो। टीम जब तक नहीं बनेगी तब तक आप कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। तो इंडिविजुअल वाले ज़्यादा से ज़्यादा अप्लाई करें इसमें। अगर कोई स्पोर्ट्स पर्सन टीम इवेंट वाला भी है, अप्लाई करना चाहता है, नौकरी लेना चाहता है, आर्मी में सेवा देना चाहता है, तो ये बहुत अच्छी बात है, आप कर सकते हो। यहाँ पर कोई सर्टिफिकेट की भी ज़रूरत नहीं है, आप विदाउट सर्टिफिकेट है। अगर आपको आपका गेम अच्छा है और आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है तो आप यहाँ भर्ती होकर के एक अच्छा अपना रिप्रेजेंट कर सकते हो, अपनी यूनिट के लिए रिप्रेजेंट कर सकते हो, या अपने सेंटर के लिए रिप्रेजेंट कर सकते हो, या अपने एंटर सर्कल के लिए, जो भी है आप यहाँ से गेम कर सकते हो। पर सिर्फ टीम इवेंट का थोड़ा कम भरोसा है, पर इंडिविजुअल जो इवेंट है उसके लिए हंड्रेड परसेंट चांस बनता है, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही। याद रखिए ये स्पोर्ट्स कोटा भर्ती नहीं है, नॉर्मल भर्ती है। इसमें कोई भी कोई भी स्टेट की लड़की बिल्कुल अप्लाई कर सकती है। स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट रहना मैंडेटरी नहीं है। जैसा बाकी लोग इस पीडीएफ को जो है स्पोर्ट्स कोटा रिक्रूटमेंट के नाम से डाल देंगे, पर ये स्पोर्ट्स कोटा नहीं है। मैंने सिर्फ काफ़ी फ़ोन्स आते कि सर हमें आर्मी का स्पोर्ट्स कोटा बताइए, तो आर्मी का वुमेंस में स्पोर्ट्स कोटा अभी तो आता नहीं है, जो है टैलेंट कोटा से भर्ती होता है। एक ही लड़की भर्ती हुई है अभी तक, बाकी अभी कोई भर्ती नहीं हुआ है। सिर्फ एक ही लड़की है जो हरियाणा से है, एथलेटिक्स की है, 400 मीटर रिले करती है, वो भी उन्होंने मेडल लेकर आया इंडिया को ब्रॉन्ज, और उनकी इच्छा थी आर्मी में, तो जेसी रैंक पे उन्होंने डायरेक्ट भर्ती किया गया है, है ना। अब इन फ्यूचर में अगर कोई ऐसी हवलदार एंट्री आती है तो मेरे पास अगर कुछ इन्फॉर्मेशन आएंगी तो मैं अपने वीडियो के माध्यम से आपको ज़रूर पक्का बताऊंगा। और बॉयज़ के लिए जी देखिए, बॉयज़ के लिए भी सेम है, इसमें जितने भी गेम दिए सारे सेंटर में टीम इवेंट है। आप एआरओ की भर्ती का form भरिए और आपके पास डिस्ट्रिक्ट का भी सर्टिफिकेट है, आपकी यूनिट के लिए रिप्रेजेंट करिए, अच्छा गेम होगा, सेंटर के लिए रिप्रेजेंट करोगे और अच्छा गेम होगा, सर्विसेज खेलोगे। सर्विसेज अगर सर्विसेज टीम में चले गए तो बहुत अच्छी बात है, आगे जा करके डिप्लोमा करिए, फिर क्या है आप स्पोर्ट्स में लाइफ रहेंगी आपकी, है ना। तो ये तरीका है इसमें भर्ती होने का, स्पोर्ट्स में जाने का विदाउट सर्टिफिकेट। और सर्टिफिकेट रहने के बाद बेनिफिट यही होता है कि आप जैसा भर्ती हो गए तो जाते से ही एक दो साल में जो है आप एन के लिए अप्लाई कर सकते हो सर्विसेज की तरफ से, तो उसमें थोड़ा कंसेशन मिल जाता है आपको फ़ीस वगैरह में। और वहाँ से आने के बाद जो है आपको आ, बाकी यूनिट में नहीं घूमना होता है, सेंटर में रह कर के आप कोचिंग करा सकते हो अच्छे से। और और अच्छा टैलेंट है आपके पास तो लाइसेंस कोर्स कर सकते हो आपके फेडरेशन से, फिर और आपको बेनिफिट मिलेगा, आप और सेंटर में रहोगे और अपनी टीम को अच्छे से जो भी आपको स्किल्स है अपने वो आप टीम को इम्प्रूव करोगे स्किल्स बता करके। तो ये चीज़ें हैं इसमें। अब ये भर्ती होने की बात की बातें हैं, अगर कभी मुझे टाइम मिला तो मैं आपको पूरा बताऊंगा कि कैसे कैसे करना होता है, क्या होता है, कैसे नहीं होता है। वो कभी मैं फुर्सत में रहूँगा तो उस दिन मैं वीडियो बना के आपको ज़रूर बताऊंगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, ठीक है। अगर जो व्यूवर्स हमारे चैनल पे पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching my video. मिलूंगा मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।